Sadguru Designer Wedding Collection, handpicked fabrics and premium brands. Sadguru Store, Nagina Bagh, Ajmer.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आज है 8 मार्च। 8 मार्च यानी कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर विश्व भर में महिलाओं से रिलेटेड मुद्दों पर चर्चाएं की जाती है, उनके सामाजिक मुद्दे, आर्थिक मुद्दों पर चर्चा की जाती है, उनके तरक्की से संबंधित मुद्दों पर चर्चा की जाती है। इसी क्रम में MTTV इंडिया की कोशिश है कि अजमेर की सुप्रसिद्ध प्रभावशाली महिलाओं से अजमेर की जनता को रूबरू कराया जाए और इसी क्रम में अभी हमारे साथ हैं अजमेर की सुप्रसिद्ध कथक नृत्यांगना दृष्टि रॉय जी और इनसे हम चर्चा करेंगे, जानेंगे हम इनके बारे में। तो मैम, आपकी शुरुआत एज ए नृत्यांगना, कथक नृत्यांगना किस तरह से रही, क्या आपने सोचा इसके बारे में?
मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं प्रोफेशनल आर्टिस्ट बनूँगी ललित जी, और ये संजोग ही कहिए या एक सुयोग कहिए कि मैं बन गई, क्योंकि मेरी माँ की बड़ी हार्दिक इच्छा थी कि मैं नृत्य के क्षेत्र में जाऊँ और मेरा रुझान जो था वो मेडिकल और साइंस की फील्ड में ज़्यादा था। मैं फाइटर पायलट बनना चाहती थी, बट एक होता है ना, कोई कार्यक्रम आपको ऊपर उठा ले जाता है, ऐसा ही एक छोटा सा कार्यक्रम हुआ था और उसमें मिस्टर जेसी मोहंती उस समय तत्कालीन कलेक्टर थे और उन्होंने मुझे सौ रुपये दिए थे। तो वो जो समय था और वो जो क्षण था ना, उसने मुझे एक नृत्यांगना बना दिया।
तो आपके बारे में ये भी है कि आप एक नृत्यांगना होने के साथ साथ एक सामाजिक कार्यकर्ता भी है, तो इस चीज़ की प्रेरणा आपके दिमाग में कहाँ से आई?
मुझे लगता है कि जो संसाधन मुझे मिले या जो अपॉर्चुनिटीज़ मुझे मिली और मैंने इतनी महिलाओं के साथ कार्य किया है, तो मुझे जो महसूस हुआ कि आज भी महिलाएं कहीं ना कहीं दबी हुई हैं और ख़ासकर नृत्य के क्षेत्र में आज भी महिलाएं आने से हिचकती हैं, क्योंकि ये बहुत ही डाइवर्स फील्ड है और दूसरा ग्लैमर फील्ड है। तो ग्लैमर फील्ड में कई चुनौतियाँ होती हैं, कई परेशानियाँ होती हैं, तो आसान नहीं होता इस मुकाम पे आके खड़ा होना। तो मुझे लगता है कि अगर मैं कुछ कर पाती हूँ तो ये मैं अपने आप को एक सौभाग्यशाली समझूंगी।
आ, इसके साथ ही आपने बताया था कि आप कुछ जो बच्चियां हैं, कुछ गृहिणियां हैं, उनको आप फ्री में भी कथक सिखाते हैं?
जी हाँ, बिल्कुल। अ, मेरे पास ऐसी कई बच्चियाँ आती हैं, कई महिलाएं आती हैं और अभी भी रिसेंटली मैं होली उत्सव करा रही हूँ, तो उसमें भी कई मेरी छात्र छात्राएं हैं जो लोग प्रोफेशनल आर्टिस्ट नहीं हैं और घरों से बाहर निकली हुई महिलाएं जो हैं उनके बराबर भी नहीं हैं, लेकिन वो अपनी छोटी सी कोशिश कर रही हैं और एक छोटी सी प्रस्तुति भी देंगी। तो मुझे एक आत्मिक अनुभूति होती है कि मैं चाहे छोटा सा ही सही एक समाज में एक छोटा सा कंट्रीब्यूशन कर रही हूँ और शायद इससे कुछ बदलाव आए।
आपके जीवन में आपने जैसे एक कथक नृत्यांगना के रूप में अपना करियर, प्रोफेशनल करियर शुरू करा, तो आपके इस कथक नृत्यांगना के करियर में आपका कभी ऐसा कोई क्षण आया जब आपको बहुत ही अपने ऊपर प्राउड फील हुआ हो कि मैंने ये जो करियर है ये बिल्कुल सही चुना है?
हाँ, बिल्कुल अ, ऐसे कई क्षण आए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मुझे इस बात की खुशी होती है जब मुझे कोई आके कहती, कोई लड़की आके ये कहती है कि मैम आपसे सीखा है मैंने और आज मैं इस मुकाम पे हूँ। जैसे अ, कई स्टूडेंट्स हैं जो मिस इंडिया एलीट बनी हैं, कई ग्लैमर फील्ड्स में हैं, डॉक्टर्स भी हैं और कई तो पीएचडी कर चुकी हैं और रेलवे की नौकरियाँ भी कर रही हैं सांस्कृतिक कोटे में। तो ये अपने आप में बहुत गर्व की बात है कि अगर मैंने किसी को छोटा सा अंश भी दिया है अपने मेहनत का और उनके जीवन में बदलाव आया है, तो इससे बड़ी बात और मेरे लिए कुछ भी नहीं।
आ, आप अजमेर की जो बालिकाएं हैं, महिलाएं हैं, आप उनको क्या संदेश देना चाहती हैं इस अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर?
अपने पे विश्वास रखना चाहिए, क्योंकि आप जो कार्य करते हैं वो सिर्फ आप अपने लिए नहीं करते हैं, आप पूरे समाज के लिए करते हैं, पूरे देश के लिए करते हैं। तो पहले आप खुद में अच्छी सोच विकसित करें, साथ ही साथ आप समाज को भी देने की कोशिश करें, क्योंकि आप अकेले नहीं हैं, आप बहुत सारे लोगों को साथ लेके चलते हैं और आप सिर्फ एक व्यक्ति नहीं होते हैं, आप पूरी दुनिया को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये बात हमेशा महिलाओं को ध्यान रखनी चाहिए कि उनसे समाज है, वो समाज से नहीं है। और कहते हैं ना, एक महिलाएं शिक्षित होती है तो वो पूरे परिवार, पूरे समाज को शिक्षित करती है। तो मैं चाहूँगी कि वो अपने आप में संबल हों और सुदृढ़ हों।
तो ये थे हमारे साथ अजमेर की प्रसिद्ध सुप्रसिद्ध कथक नृत्यांगना दृष्टि रॉय जी। और इसी क्रम में हम अजमेर की और भी प्रतिष्ठित प्रभावशाली महिलाओं से अजमेर की जनता को रूबरू कराते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ।